हमारे साथ बातचीत करने के लिए पंकज सिंह मौजूद हैं, जो नोएडा से विधायक हैं, गृह मंत्री Rajnath singh के बेटे हैं और एक पुत्र का दायित्व निभाते हुए उन्होंने पूरे lucknow में प्रचार किया अपने पिता के लिए। क्या देखते हैं lucknow में इस बार? पिछली बार दो लाख सत्तर हजार से ज़्यादा वोटों से Rajnath singh जी ने यहाँ से जीत दर्ज की थी, इस बार क्या देखते हैं आप?
मैं बढ़ी हुई मार्जिन इस बार देखता हूँ और ये कहाँ जाएगा ये तो अब देखने वाली बात होगी, लेकिन मार्जिन पिछली बार से ज़्यादा बढ़ेगी।
मार्जिन पिछली बार से ज़्यादा होगा आप कह रहे हैं। इस बार समाजवादी पार्टी और बसपा साथ आ गई हैं और वो कहीं ना कहीं एक कास्ट कैलकुलेशन पे खेल रही हैं। क्या आपको लगता है कि lucknow में वो कारगर होगा उनके लिए?
देखिए, यही, यही एक सपा बसपा congress के साथ यही दिक्कत है कि इन्होंने कभी विकास के लिए काम नहीं किया, डेवलपमेंट के लिए काम नहीं किया, और इनको यह आज इस तथ्य को भी वो स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं कि देश अब आगे बढ़ चुका है, वह विकासवाद के साथ आगे बढ़ चुका है। वो आज भी सपा बसपा और congress लोगों को जातिवाद और मजहब के नाम पर लोगों को बांटकर अपनी राजनीति करना चाहते हैं, लेकिन देश अब आगे बढ़ चुका है। वो अब बुनियादी सुविधाएं चाहता है, वो सुरक्षा चाहता है, मान सम्मान चाहता है, और वो उनको लगता है पिछले पाँच साल में कि ये काम श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने किया है।
पंकज जी, सपा बसपा बार बार ये बात को दोहराते हैं कि bjp राष्ट्रवाद का मुद्दा ला रही है, सेना को पॉलिटिक्स में ड्रैग कर रही है, असली मुद्दों पर बात नहीं कर रही है।
नहीं, देखिए, मुद्दे हमेशा, हमने आयुष्मान योजना की बात की है, हमने skill India, make in India, startup, stand up, किसान समृद्धि, प्रधानमंत्री किसान समृद्धि निधि, किसानों का कर्ज माफी, लोगों को सड़कें बेहतर मिलें, बुनियादी सुविधाएं जो मिलनी है वो मिलने, मिलनी ही चाहिए। ये इसकी कोशिश भी की है और इस पर काम भी किया है और ये आंकड़े बताते हैं। लेकिन साथ-साथ में जब कुछ राजनीतिक दल और उनका नेतृत्व जब आतंकवादियों के मारे जाने पर भी रोना रोता हो, जब अपने देश के वीर जवानों के शौर्य और पराक्रम के ऊपर सवाल, सवालिया निशान खड़ा करता हो, जब एक देश में दो प्रधानमंत्री होने बनाने का जैसे खतरनाक सपने और सोच रखता हो, तो ऐसे में राष्ट्रवाद तो स्वाभाविक रूप से यह मुद्दा होता है। अगर वह आतंकवाद के नाम पर भी कुछ राजनीतिक दल जो वोट लेने में अगर वो हिचकते नहीं हैं, तो देश की जनता स्वाभाविक रूप से अपने मन में राष्ट्रवाद का भाव लेकर और प्रतिबद्धता और संकल्प के साथ आगे बढ़ जाती है।
आचार्य प्रमोद कृष्णम इस बार congress से उम्मीदवार हैं, प्रियंका गांधी ईस्टर्न यूपी की इंचार्ज हैं, लगातार कैंपेनिंग कर रही हैं। वो कह रही है कि इस बार उत्तर प्रदेश में bjp को हार का सामना करना पड़ेगा।
अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा, अपने अलग-अलग दावों पर उनके मैं कुछ नहीं कहना चाहता, लेकिन इतना तय है कि congress पहले से भी इस बार और कम होने वाली है, बसपा पहले से ही उत्तर प्रदेश में समाप्त थी, समाजवादी पार्टी, बसपा, congress, मैं ये कह सकता हूं कि ये सिर्फ और सिर्फ अब हिस्ट्री और जनरल नॉलेज की किताबों में ही देखने को हम लोगों को आगे मिलेंगे।
एक आखिरी सवाल है आपसे, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ऐसा पहली बार है कि वो हमारे बीच नहीं है। कैंपेनिंग के दौरान कितना मिस किया आपने उनको और इस बारे में लोगों ने क्या बोला?
नहीं, देखिए, वो सशरीर हम लोगों के बीच में आज नहीं है, लेकिन इस lucknow के लोगों के साथ जो उनका स्वभाव था, जो उनकी सिंप्लिसिटी थी, उसको लेकर आज भी लोग चर्चा करते हैं। और वो इतना बड़ा नाम है कि वो आज भी ये लगता है कि वो यहीं कहीं हम लोगों के आसपास ही हैं। और lucknow के लोग कई जगह बैठने पर चर्चा होती थी तो उनकी बातें, उनकी याद करते हुए, उनकी कविताएं, उनकी बातें, ये कई कोने में lucknow के आज भी लोग बड़े उत्साह के साथ और प्यार के साथ याद करते हैं, उनका नाम लेते हैं। धन्यवाद।
तो आप देख सकते हैं कि पंकज सिंह जो नोएडा से विधायक हैं, Rajnath singh के बेटे हैं, वो यहाँ पर वोट डालने आए हैं और उन्होंने यहाँ पर बोला है कि bjp इस बार और भी बड़ी जीत lucknow से दर्ज करने जा रही है। उन्होंने ये भी बोला है कि bjp ने सभी मुद्दों पर यहाँ लोगों से बातचीत की और विकास के मुद्दे को उठाकर जनता के बीच यहाँ पर पहुंची। lucknow में कैमरा पर्सन नीरज कुमार के साथ नीलांशु शुक्ला।